आपको याद दिलादें कि ये सारी कलासे PBR study चैनल नंबर 3 पर चलने वाली हैं यहां से ट्रांसफर होने वाली हैं जिसकी लिंक आपको डिस्क्रप्शन में दी गई होगी या फिर आप देखोगे तो नीले कलर में लिखा होगा PBR study कलास 9th and 10th आप उस पर टच करोगे फट से नहीं करना है ठीक है फैक्टर निकालना है बस तो चलो कैसे करते हैं इस तरह के समय करण को हमने आपको बहुत पहले भी बता दिया है कि अगर लाइश्ट में चिन्न माइनस है लाइश्ट का चिन्न क्या है माइनस है तो हम ये ट्राई करते हैं कि जो इसका गुडांक है एक गात 5 का मान क्या है तो आप बताओगे कि यक्स की घात 5 का गुडांग है बचलो वो क्या है 3 है क्या है 3 है तो इनको क्या बोलते हैं गुडांग बोलते हैं इनको इंगलिस में कॉफिसियंट बोला जाता है ओके, क्लियर, आप देखो इस तरह से यहाँ पर अगर हम गुडांग की बात करें तो क्या है, वन है, कितना है इसका गुडांग वन है, तो इस तरह से आप ये ट्राइ करोगे कि वन का मल्टीपल करो कि इसमें सिधा फीधा टेन में तो कितना आएगा टेन आएगा तो ऐसी स्थिति में आपको कोई टेंसर नहीं लेना सिर्फ और सिर्फ एक बात समझना है कि ये जो नमबर है तीन तीन को ऐसी दो संख्या में तोड़ो कि जिसको अगर गुडा करो गुडा करो तो क्या हो जाए, दस हो जाए और अगर घटा आओ, तो तीन आए बोलो, कोई ऐसी दो गिंती बताओ दो नमबर बताओ, जिसको अगर हम गुडा करें तो टेन हो और घटा आए तो तीन आए जैसे मालो हमने लिख लिया क्या, पांच और दो तो पांच दूना क्या होगा, दस पांच नहीं, पांच का दो में गुड़ा 10 होगा अब पांच मेंसे दो घटा होगे तो तीन होगा तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, ये एकस स्क्वाहर जैसे है, उसको ऐसे लिखो माइनस, तीन को आप लिख सकते हो तो पांच माइनस दो और एक बात याद रखना जिस समय करण की जितनी घात होती है उसके उतने ही मूल होते हैं तो इस तरह से यारों यह क्या हो जाएगा एक्स का स्क्वार माइनस कोईश्टर खोलोगे अंदर के चिन बदल जाएंगे तो यह 5 का एक्स में मल्टिपल होगा तो यह 5 एक्स अब अंदर के चिन बदलेंगे यह चिन थोड़ी बदल जाएगा कि यहां प्लस हो जाएगा यह चेंज होगा माइनस का यह 2 हो जाएगा एक्स में मल्टिपल एक्स माइनस 10 इक्वाल 0 ज्यादा जानकारी के लिए आप 0 लेबल महित देखिए अगर आपको यह नहीं समझ में आ रहा है तो ठीक है देखो इन दोनों में common होगा इन दोनों में common होगा common का मतलब मैं basic महित में बहुत अच्छे से बताया हूँ इनमें yaks common लेंगे तो हमें बचेगा yaks minus 5 इनमें अगर plus 2 common लेंगे तो yaks minus 5 इस तरह से आप देखोगे yaks minus 5 और yaks plus क्या आएगा 2 एक्वल यह 0 था तो यह 0 हमेंसा रहेगा 1 एक को आप 0 के बराबर करोगे जब yaks minus 5 बराबर 0 तो yaks बराबर क्या आएगा 5 आएगा यद इक्स प्लस 2 इक्वल 0 तो इक्स बराबर माइनस 2 आएगा यानि यहां पर दुगात समीकरण के जो दो मूल आ रहे हैं वो क्या है आप नीचे लिख लेना अताहा दुगात समीकरण x स्कॉार माइनस 3x माइनस 10 इक्वल 0 के मूल माइनस 5 कामा सरी प्लस में है 5 कामा माइनस 2 है बस हो गई कहानी खतम अगला समीकरण पर चलते हैं हम लोग बहुत ही ध्यान से देखो इमानदारी से कहीं भी जाना नहीं ठीक है पूरा कलास को देखना इंडे तक बहुत जल्दी ही समझ में आएगा और बहुत अच्छे समझ में आएगा बड़ा मज़ेदार सवाल है देखो यार आप लोग कुछ करने की खुद से भी कोसिस करो अगला सवाल इसी का दूसरा पार्ट है बचलो बहुत ध्यान से देखो यहार यहार बड़ा गर्मी लग रहा है थोड़ा सा फैन चलाने पर आपको अवाज आती होगी क्योंकि एसी होगा रहा तो लगा नहीं बड़ा गड़बर चला सिस्टम इस समय कोरोना के डर से तो भीया थोड़ा सा आपको मैनेज करना पड़ेगा देखो आगे क्या है इसमें क्या है मैंने आपको पहले मल्टीपल करके दिखाया था इधर साइड में इसमें भी आप 2 का मल्टीपल करोगे 6 में तो बच्चा लोग आप जानते हो कि 2 का मल्टीपल 6 में करोगे तो 12 आएगा कितना आएगा 12 आएगा तो घटाने के बाद एक आना चाहिए क्योंकि इसका गुडांग क्या है 1 है न एक्स का गुडांग 1 है तो आप ये जान लो कि वो गिंती हो जाएंगी 4 और 3 क्या होंगा 4 और 3 4 में से 3 घटा होगा एक आएगा न एक आएगा और ये एक्स जो है ऐसे ही लिख दिया जाएगा माइनस का 6 इक्वल 0 बात समझ रहे हो कि नहीं नहीं समझ में आएगा कमेंट करके जरूर बताना देखो मैं इसको थोड़ा बिस्तार से आपको बता देता हूँ जो इस्टूडेंट काफी कनफ्यूज हो रहे है जैसे मैंने यहां बताया था वैसे वहां भी यहां पे देखो मैंने यह बताया था ना कि इसका गुड़ांग क्या है एक्स का गुड़ांग 3 है तो हमने इस नंबर को ब्रेकट के अंदर इस तरह से लिखा था कि अगर इसको हम घटाएं तो यह 3 आ जाए बोलो 5 में से 2 गया 3 आ रहा न वो ऐसे यहां है यहां पे यक्स का गुड़ांग 1 है कुछ नहीं होता थो हमेशा एक मानते हैं तो अगर हम इन दोनों को घटाएं तो एक आ जाए जो क्यों आ दिखने है आपको तो घटाएंगे 4 में से 3 तो एक आ जाएगा बस इतना ही करना था अब इनको हल कर लो प्यार से यह 2 एक्स का इसको एर ऐसे ही रहेगा प्लस का प्लस 4 का एक्स में गुड़ा करो तो 4 एक्स माइनस 3 का एक्स में करो तो 3 एक्स और यह बच्चा लोग जो माइनस का 6 है ना इसको 6 लिख लो इक्वल 0 अब आप कामन लोगे इन दोनों में कामन ले लो 2 एक्स कामन हो जाएगा एक्स फ्लस 4 आएगा मैं सही लिख रहा हूँ क्या नहीं 2 एक्स से जब भाग दोगे 4 एक्स में बच्चा लोग तो यह जान लो सिर्फ 2 आएगा उनली का आएगा 2 आएगा यहाँ माइनस का 3 कामन लोगे तो एक्स माइनस और यह देखो प्लस हो जाएगा क्यों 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 कि जब आप कामन माइनस में लोगे तो अंदर में चिन्द बदल जाएगे प्लस हो जाएगे अगर कोश्टक खोलोगे प्लस टू इक्वल जीरो लिख लो तो यक्स बराबर माइनस कदो इतना दिख रहा न अच्छे से इसी तरह से आप दूसरा वाला भी जीरो के बराबर कर लो देखो नीचे नहीं दिख रहा होगा मैं दिखा दूँगा भी टेंसन मत लेना ठीक है लो देख लो नीचे भी कर तो नहीं, ओके गुड, चलिए, अब क्या है, इधर साइड में आपको दिख रहा होगा, यदि x प्लस 2 इक्वल 0, तो x इक्वल माइनस का 2, यदि 2x माइनस 3 इक्वल 0, तो x की वैलू आएगी 3 upon 2, इस तरह से x के दो मूल आ गए, कौन-कौन से, माइनस 2 and 3 upon 2, यही तो, लिख लो जल्दी से, यह दो पार्ट हो गए, अभी अगला भी देखेंगे, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ने किये, तो जल्दी से कर लें और बेल आइकन आन करें, जिससे कि आप पढ़ सकें, जल्दी करें, इसको नोट कर लो या फिर स्क्रीन सार्ट ले लो जल्दी से, जिससे कि आपको कोई दिक्कत नहों, बहुत जल्दी करो, देर ना करो, स्क्रीन सार्ट ले लो, फटा पर दोनों हल हो चुके हैं, सामने से हम हट चुके हैं, लुक चुके हैं, कुड़ांग का multiple करना है किसमे लाश्ट वाले अचर पद में तो इसका हम गुड़ा करेंगे under root 2 का five into under root 2 में तो बच्चा लोग आप ये जान लो मैंने आपको कई बार बताया था अगर आप अंडर रूट टू का मल्टिपल अंडर रूट टू में करोगे तो आपको पता है इसका उत्तर दो आता है लेकिन आता कहां से है वहां तक मैं आपको ले चल रहा हूँ सोचो गेस करो अगर आप दो का दो में गुड़ा करोगे तो 4 आएगा अंडर रूट लगा है तो ऐसे ही लगा रहेगा और जब आप 4 का वर्गमूल करोगे तो पलस माइनस 2 आएगा इस तरह से आप डारेक्ट में सार्ट रूप में कह सकते हैं कि किनी भी दो संख्याओं का अगर वर्गमूल का चिन लगा है उनका गुड़ा करोगे तो वो संख्या आ जाएगी वर्गमूल का चिन हट जाएगा ऐसा इसलिए होता है ठीक है तो वही केस यहां भी बनेगा अंडर रूट 2 का हमें गुड़ा करना है किसमें देखो अंडर वैसे रहेगा तो बराबर 10 हो जायागा कितना होगा 10 यानि हमें कुल मिला करके यहां यह नहीं देखना हमें 10 देखना है कितना देखना है 10 10 अब देखो आगे चलते हैं थोड़ा दिमाख वाला कुश्चन है बहुत ही इमानदारी से इसको देखना क्योंकि इसमें आपको थोड़ा दिमाख इस्ट्रा लगाना पड़ेगा बस एक पॉइंट का दिमाख इस्ट्रा लगाना यह ज्यादा नहीं लगाना है थोड़ा असा इस्ट्रा देखो कैसे यानि हमें यह समझना है कि कोई दो अंक लेने हैं जिनको गुडा करने पर 10 और जोडने पर साथ आए जोडने पर 7, गुड़ा करने पर 10, जल्दी से कमेंट करके बताओ ऐसे 2 अंक कौन से हो सकते हैं, जल्दी बोलो, तो बच्छा लोग आप ये जान सकते हो, वो हो सकते हैं, पांच धन दो, यानि पांच को दो में जोड़ोगे तो 10 और पांच का दो में गुड़ा करोगे तो, पांच का दो में गुडा करोगे तो दस पांच में दो जोडोगे तो साथ हो जायगा X اور प्लस ये 5 और अंडर हूट 2 अब इनका मुल्टीपल करो फटा फट žो भी आप करते आये हो 5 का एक्स प्लस दो का एक्स में प्लस ये इदना अब common लेते समय भी आपके सामने एक नई मुसीबत खड़ी हो जाएगी कि भाईया इसमें common क्या लोगे तो बचेगा क्या ये बड़ी आफ़त है है न तो देखो simple सी बात है इसमें दोनों में yaks common होगा only yaks common होगा तो under root 2 yaks बचेगा और plus 5 बचेगा अब कहोगे इसमें दोनों में तो कोई common ही नहीं है है common इसमें common है जैसे आपने देखा होगा नारियल नारियल के उपर भी एक कबर होती उसके अंदर एक कबर होती है आपने प्याज देखा होगा प्याज में कई पर्त होती है वैसे इसमें कई परतें जमी हैं वो कैसे देखो इधार अंडरूट टू इंटू अंडरूट टू का मतलब होता है दो इतना आप जानते हो ना जानते हो ना जैसे दो कदो में गुड़ा करने पे चार होता है वैसे अंडरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरू और ये देखो दोनों का ये कोश्टक का जो material है ना ये कोश्टक के माल इककोल होने चाहिए याद रखना जैसे इसमें वैसे इसमें भी मतलब एक समान चिन भी वही गिंती भी वही कोई भी अंतर नहीं होना चाहिए दोनों ब्रेकर्ट में अब क्या होगा अंडर रूट टू ये यक्स प्लस अंडर रूट टू ये हो गए एककोले सबी जीरो है बच्छा लोग तो आप इनको सबको जीरो कर लेना फटा फट जीरो क्योंकि दूइगाद समी करन है सब जीरो है अब एक एक को जीरो के बरावर कर लो तो यक्स के मूल आएंगे पहला कितना आएगा पत वो हो जाएगा minus 5 under root 2 और नीचे आजाएगा तो यह हो जाएगा इसका एक मूल और अगर दूसरे मूल की बात करें तो दूसरा मूल इसका क्या होगा यक सीक्वल minus का under root 2 कितना हैगा minus under root 2 तो यह होगे आपके तीनों पार्ट होगे पहले question क्या आप जल्दी जल्दी छाप लो फटापड और एक बात याद रखना पीवी आरे study class 9th and 10th जो चैनल का नाम उपर लिखा red color में description में देखो यह नीले color में होगा इस पे touch करो फट से subscribe करो क्योंकि यह सारी class उसी पे transfer होने वाली है और नई बैच 25 तारीक से उस पे चलने वाली है 25 अगस्त से नई बैच शुरू से एक दम class 10th मैथ और class 10th की मैथ सुबह 7 बज़े से चलेगी उस पे कितना बज़े से 7 बज़े से याद रखना इस पे 8 बज़े से चल रहे है उस पे 7 बज़े से चलेगी फिर ये 8 बज़े वाली class यहाँ बंद हो जाएगी तो वहाँ 7 बज़े से देखोगे ना सही रहेगा कमेंट करके बताओ 7 बज़े से देख लोगे कोई दिक्कत तो नहीं ना नहीं तो उपर नमबर दिया गया संपर करना ओके चलो देखे ये question मैं final कर दे रहा हूँ इसमें 5 पार्ट थे मैंने एक भी पार्ट नहीं छोड़ा है अगर आपके मन में तनी की भी दया भावना होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को share जरूर करोगे अपने साथियों में मैंने हर एक पार्ट कर दिया पांचों में से देखो इसका जो चौथा पार्ट कह रहा है इसमें मैं आपको टेकनिक बता दे रहा हूँ बच्चा लोग ये जानलो कि 2 का गुड़ा करोगे एक बटा आठ में 2 का जब गुड़ा करोगे तो one upon four आए और अगर उनको जोड़ दें तो यक्स का गुड़ा क्या इसमें one है ना उनको जोड़ दें तो one आए यानि जोड़ें तो one आए गुड़ा करने तो क्या आए एक बटा चार आए तो वो संख्या हैं आप रखोगे एक बटा दो धन एक बटा दो देख लो करके अगर एक बटा दो को एक बटा दो में जोड़ोगे बच्चा लोग तो आप यह जान लो one आएगा कितना आएगा one आएगा और अगर इनका multiple करोगे यहाँ पे तो देखो one one जा one two two four एक बटा चार आएगा कर लोगे न इसके दो मूल एक बटा चार और एक बटा चार आएगे बराबर होंगे दोनों मूल ठीक अगले में बात करें इसको भी कर ले न अरे इतना तो कर लो यार न मैंने तीन बता दिया कि नहीं बता दिया है दिमाग ज्यादा मत लगाया करो ठीक है ना कुछ कोशिस करो खुद से भी अगर मैं सारे सवाल लिख दूँगा तुम छाप लोगे तो कुछ होने वाला नहीं एक जाम में तीर नहीं मार लोगे ठीक है इसलिए कुछ खुद से भी करो क्योंकि कुछ लोगों का मैं देख रहा तो बच्चा दस में दस जोड़ोगे बीस दस का दस में गुड़ा करोगे तो सो तो कोई समय रात के बहुत जादा टाइम हो रहे हैं इस होजा से हो सकता है कभी-कभी मतलब कुछ बाते हैं थोड़ा बहुत डिश्टर्ब हो जाएं तो उसके लिए माफी चाहते हैं आप उ प्रीमियम क्लास जोइन करिए उसके लिए जोइन प्रीमियम लिख करके इस नंबर पर वाटसप करिए जिसके लिए आपको क्लास 10 की जो पूरी मैतमेटिक्स है उसके लिए 6.99 रूपए का पेमिंट करना पड़ेगा फिर आपको पूरे साल के लिए पूरा कंपलिट मैतमे अच्छे से पढ़ रहे हैं तो मिलते हैं फिर अगली क्लास में जैहिंद बाकी फ्री की क्लासें ऐसे यूटूब पे चलती रहेंगे उसके लिए हमारे साथ बने रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और 25 तारीक से जो नई बैच शुरू हो रही सुबह 7 बजे से उपर हैं